यहाँ हम लोग ऑब्जेक्टिव देखते हैं हिंद चीन में राष्ट्रवादी आंदोलन जो थ्री लेसन हिस्ट्री का है, बहुत ही मज़ेदार है। और आपको अगर कहानी समझ में आया होगा तो ये तो आराम से इसका जितना 45 या 46 क्वेश्चन है बहुत आसान है और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये ऑब्जेक्टिव का, ठीक है। और इसका हम लोग का टारगेट है 450 का, यानी पूरा 450 से प्लस ऊपर ही जाना चाहिए एकदम। यही एग्जाम में क्वेश्चन आपको देखने को डायरेक्ट मिलेंगे। तो हम लोग बिना देर किए क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यहाँ क्वेश्चन देखिएगा क्या कह रहा है, हिंद चीन के क्षेत्र का फैलाव ये जो है ये इस बताइए कितना लाख वर्ग किलोमीटर में एक तरह से माना जाएगा। तो लगभग तीन लाख की, लगभग चार लाख की, पाँच लाख, इनमें से कोई नहीं था। आपका फर्स्ट नंबर लगभग तीन लाख, क्योंकि टू पॉइंट एट जीरो ऐसे करीब में ऐसे था, लेकिन हमारा आंसर क्या हो जाए लगभग थ्री लाख के करीब है, ठीक है। अब देखिए यहाँ अगला क्वेश्चन है, यहाँ देख कंबोज राज्य की स्थापना कौन से यहाँ पे होगा शताब्दी में हुआ था, तो चौथी शताब्दी में हुआ था कंबोज, याद है ना। यहीं के राजा भारतवंशी थे, यानी कि भारत के राजवंश का यहाँ है भारतवंशी थे, ये याद रखिएगा। आपसे पूछा जाएगा किस राज्य के शासक भारतवंशी थे, तो कंबोज के जो राजा थे वो भारतवंशी थे, जो अपने राज्य की स्थापना चौथी शताब्दी में किए थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन, अंकोर वाट के मंदिर का निर्माण किसने करवाया, तो वही कंबोज राज्य के राजा सूर्यवर्मा द्वितीय ने करवाया था। ये रट लीजिए, एकदम वीवीआई क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए है और बाबू यही आपके एग्जाम में देखने को मिलेगा डायरेक्ट, ये दिमाग में बैठा लीजिए, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है, इसको हम लोग इरेज कर दें। अगला क्वेश्चन है अंकोर वाट का मंदिर कहाँ स्थित है, तो ये आपको कंबोडिया में है। ये वीवीआई ये भी क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया है और इस बार जो आपके स्कूल में एग्जाम हुआ तो उसमें भी ये क्वेश्चन पूछा था, अंकोर वाट का मंदिर किसने बनवाया, तो राजा सूर्यवर्मन द्वितीय ने, और यहाँ पे वो कहाँ है, तो ये कंबोडिया में है, ये आप याद रखिएगा। यहाँ पांचवा क्वेश्चन है किस शताब्दी में राजा सूर्यवर्मन द्वितीय। अगला क्वेश्चन है कंबोज राज्य का पतन किस शताब्दी में हुआ, तो कंबोज राज्य का पतन सोलहवीं शताब्दी में हो चुका था, यानी पूर्ण रूप से सोलहवीं शताब्दी में कंबोज राज्य का क्या हो गया पतन हो गया। बारहवीं नहीं होगा, चौदहवीं नहीं होगा, इनमें से कोई नहीं तो होगा ही नहीं, ठीक है। तो ये आपको क्वेश्चन समझ आ रहा होगा। सेवन नंबर क्वेश्चन है हिंद चीन पहुंचने वाले प्रथम व्यापारी कौन था। इस क्वेश्चन को ध्यान से देखिए, कई बार पूछा गया है। तो यहाँ पे कौन था प्रथम, तो पुर्तगाल का था, जिसका नाम था वास्को डी गामा। क्या नाम था, वास्को डी गामा, ये याद रखिएगा। और ये कब पहुंचा था, अगर क्वेश्चन पूछ दे जो व्यापार कर रहा था वो कब पहुंचा था, तो ये पहुंचा था चौदह सौ अंठानवे में, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है पुर्तगालियों ने कहाँ अपना केंद्र बनाया, तो मलक्का में। वो जब वहाँ से आए पुर्तगाली व्यापार करने तो मलक्का अपना व्यापारिक केंद्र बना लिया। आपसे ये भी क्वेश्चन पूछा जाएगा पुर्तगालियों का व्यापारिक केंद्र क्या था, तो मलक्का था, ये याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, फारसी पादरियों का हिंद चीन में आगमन किस शताब्दी में हुआ? फारसी चीन यहाँ पे कब आए? तो आपको हो जाएगा सत्रहवीं शताब्दी में उनका एंट्री हुआ, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, फ्रांस ने कोचिन चीन के साथ संधि कब थी? फ्रांस वहाँ आया कहाँ पे? कोचिन चीन में आया, यानी कि वियतनाम के तरफ एंट्री मारा और उस इलाका में फ्रांस ने संधि की और वो संधि था सत्रह सौ सतासी में संधि हुआ था। अच्छा, कोचिन चीन के साथ संधि हुआ क्यों? वजह था, देखिए कोचिन चीन के राजा बड़ा निरंकुश था और वो जनता पर अत्याचार कर रहा था, जनता उसको जान से मारने की बात कर रही थी, यानी कि जो भी थी। तो ये जा करके फ्रांसीसियों से हेल्प लिया, तो फ्रांसीसी इसके बदले में बोले कि तुम, हम तुम्हारे इलाका में राज करेंगे। तो यही सब संधि में बात हुआ था। अगला क्वेश्चन देखिए, ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, मलक्का को व्यापारिक केंद्र। अगला क्वेश्चन है, मलक्का को व्यापारिक केंद्र बनाकर हिंद चीन के साथ व्यापारी व्यापार की शुरुआत कब हुई? तो 1510 में हुई थी, आपको बताए थे मलक्का से व्यापार हुआ था। हिंद चीन में फ्रांस का व्यापारिक प्रतिद्वंदित किस देश में था? यानी कि आप बताइए कि हिंद चीन तो था, वहाँ फ्रांस क्या करने आया था? कब्जा करने आया था। जब पूर्ण रूप से फ्रांस कब्जा कर लेगा तो इसमें कंपटीशन था, इसमें एक और था इंग्लैंड, वो भी चाहता था कि हम यहाँ पे व्यापार करें और मेरा राज रहे। तो इनका प्रतिद्वंदी यानी कि कॉम्पिटिटर कौन था? इंग्लैंड था। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है, हिंद चीन में बसने वाले फ्रांसीसी को क्या कहा जाता है? ये वीवीआई क्वेश्चन है, याद रखिएगा, ठीक है, इसे क्लोन कहा जाता है। अगला चौदह नंबर क्वेश्चन देखिए, इनमें से कौन सा यूरोपीय देश हिंद चीन में अपना राजनीतिक प्रभुत्व कायम करने के उद्देश्य से आया था? तो सब देश तो जितना भी था वो यहाँ पे क्या करने आया था? व्यापार करने, लेकिन यहाँ जो आपका फ्रांस था, ठीक है, वो सिर्फ यहाँ राजनीतिक प्रभुत्व कायम करने के लिए आया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, हिंद चीन में आने वाले प्रथम वास्को डी गामा, यानी कि जो पहले यहाँ पे हिंद चीन में आने वाले पहले, एक मिनट, हिंद चीन में आने वाले पहले यूरोपीय व्यापारी थे, कहाँ के थे बाबू? तो ये आपका हो जाएगा पुर्तगाल, ये रिपीट क्वेश्चन हो गया है। वास्को डी गामा आया था चौदह सौ अंठानवे में आया था। वियतनाम में तोकिम फ्री स्कूल की स्थापना कब हुई? तो वियतनाम में तोकिम फ्री की स्थापना 1907 में हुई, इसको याद कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, वियतमिन के नेतृत्व में लोकतांत्रिक गणराज्य सरकार की स्थापना कब हुई? तो वियतमिन यानी वियतमिन की स्थापना एक प्रकार का ये क्रांतिकारी संगठन था वियतमिन, ठीक है, जिसकी स्थापना किसने किया था? हो ची मिन्ह ने किया था। और ये लोकतांत्रिक गणराज्य सरकार की स्थापना ये हो जाएगा 2 सितंबर 1945। अगला क्वेश्चन देखिए, वियतमिन इसको एक और नाम से जाना जाता है वियतनाम स्वतंत्रता लीग, यानी कि ये वियतनाम को स्वतंत्र करना चाहता है, इसीलिए इसका नाम वियतमिन था। इसकी स्थापना किसने की? तो वियतमिन की स्थापना हो ची मिन्ह ने की। अगला क्वेश्चन, क्रांतिकारी संगठन, यहाँ थोड़ा सा क्वेश्चन में मिस्टेक हुआ है, दुई तान होई की स्थापना कब हुई और किसके द्वारा हुई? ठीक है, तो यहाँ देखिए फान बोई चाऊ के द्वारा एक संगठन बनाया गया, ठीक है, क्रांतिकारी संगठन वियतनाम को मुक्ति दिलाने के लिए, और 1903 में आपका फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, क्रांतिकारी संगठन दुई तान होई के नेता कौन थे? देखिए संगठन तो बना है फान बोई चाओ, लेकिन नेता यहाँ कोई और बना, ठीक है, तो वो हो जाएगा कुआंग दे यहाँ पे बने थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है the history of the loss of Vietnam, यानी कि वियतनाम की वियतनाम का नुकसान की कहानी किसी ने तो लिखा होगा, ठीक है, तो वो किसने लिखा था the history of the loss of Vietnam? तो फान बोई चाओ लिखे थे कि बहुत वियतनाम में लॉस हुआ है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, वियतनामी राष्ट्रवादी दल की स्थापना कब हुई? तो 1914 में वियतनामी राष्ट्रवादी दल की स्थापना हुई। याद रखिएगा इस समय फर्स्ट वर्ल्ड वॉर भी हुआ था, ठीक है, तो यह फर्स्ट ऑप्शन आपका हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखिए, वियतनामी क्रांतिकारी दल की स्थापना कब और किसके द्वारा हुई? यानी ये आपको याद रखिए, तो वियतनामी क्रांतिकारी दल की स्थापना हो ची मिन्ह के द्वारा हुआ था। और ये कब हुआ था? तो 1925 में जब वो आए तो उन्होंने क्या किया, क्रांतिकारी दल की स्थापना भी की और दूसरा काम सैनिकों को इकट्ठा करके उन लोगों को ट्रेनिंग भी दिया गया इसी समय, ठीक है, ये आप याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, वियतनाम कांग सांग देंग, इस एक और इससे पूछ सकता है क्वेश्चन कि वियतनाम कांग सांग देंग, ठीक है, इसका अर्थ क्या हुआ? तो अपने भाषा में बात करते हैं वियतनाम कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना कब हुई? तो 1930 में हुई, ये याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन है कहाँ का, ये थोड़ा सा क्वेश्चन बाबू मिस्टेक हो गया है, यहाँ होगा बाओदाई, क्या होगा? बाओदाई कहाँ का शासक था, उसने अपना पद कब छोड़ा? तो बाबू इन लोग ये क्या बोलते हैं, बाओदाई को क्रांतिकारी यानी कि वियतमिन के सामने टिकना बड़ा मुश्किल था, तो वो बेचारा क्या किया, ये फ्रांस का शासक था और 25 अगस्त 1945 को इन्होंने अपना पद छोड़ दिया, क्योंकि देख रहा था कंडीशन बहुत बुरा चल रहा है। अब यहाँ देखिए, ये भी क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, पर्ल हार्बर पर किसके द्वारा आक्रमण किया गया? तो जापान के द्वारा किया गया था। पर्ल हार्बर कहाँ स्थित है? तो अमेरिका में है। और ये जब जापान किया अमेरिका पर अटैक, ठीक है, अमेरिका पर जब अटैक किया तो अमेरिका भी बदला लिया था, वही नागासाकी और हिरोशिमा पर बम गिरा करके। अगला क्वेश्चन है, मार्च 1946 में फ्रांस और वियतनाम के बीच होने वाले समझौता को किस नाम से जाना जाता था? तो ये हो जाएगा आपका हनोई समझौता। अगला क्वेश्चन देखिए, जिनेवा समझौता कब हुआ था? तो जिनेवा समझौता आपको उन्नीस सौ चौवन में हुआ था। उनतीस नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पे देखिएगा, कम्युनिस्ट विरोधी वियतनामी किस शासक के समर्थक थे? कम्युनिस्ट तो था किसके, हो ची मिन्ह के विरोध में था, तो समर्थन होंगे बाओदाई के, क्योंकि वियतनाम दो हिस्सा में टूटा था, इधर हो ची मिन्ह थे, ठीक है, और इधर बाओदाई थे, तो जब इसके विरोधी होंगे तो इसके समर्थक था लोग बाओदाई के। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन, अनामी दल के संस्थापक कौन थे? ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है आपके लिए। यहाँ पे ये फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा जो कि आपका है जोनगुएन आई, ये फर्स्ट ऑप्शन आपका सही है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है आपका जिनेवा समझौता कब हुआ? फिर रिपीट क्वेश्चन हो गया है, ठीक है, उन्नीस सौ चौवन में हुआ था।
बत्तीस नंबर, हुआ हुआ आंदोलन किस प्रकृति का था? तो धार्मिक था। और धार्मिक में भी किस टाइप का? तो बौद्धिक धार्मिक, यानी कि बौद्ध धर्म के लोग इसमें थे। तो फर्स्ट ऑप्शन आपका हो जाएगा। इस ये भी क्वेश्चन पूछेगा इनमें से कौन धार्मिक आंदोलन है, तो लिखिएगा हुआ हुआ आंदोलन जो है, ठीक है, वो क्या है? बौद्धिक धार्मिक आंदोलन है, ये बौद्ध के द्वारा चलाया गया। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, हो ची मिन्ह का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? हो ची मिन्ह का शाब्दिक अर्थ होता है पथ प्रदर्शन। क्या होता है? पथ प्रदर्शन। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है हुआ हुआ आंदोलन का प्रेरणा यानी कि कौन थे? यहाँ समझिएगा ध्यान से। पहले हुआ हुआ आंदोलन कब हुआ था? तो उन्नीस सौ उनतालीस, जब द्वितीय विश्व युद्ध शुरू हुआ था। और इसके नेता आखिर थे कौन? तो देखिए हुइन फूसो। ये याद रखिएगा, हुआ हुआ आंदोलन से कई बार क्वेश्चन पूछता है। अगला क्वेश्चन है नियोलियो हस्कत किसकी राजनीतिक पार्टी थी? तो याद रखिएगा ये तीन भाई थे जिसमें ये पाथेट लाओ की क्या थी, यहाँ पे अब पार्टी हो जाएगी। अगला क्वेश्चन देखिए, लाल खमेर, लाल खमेर सेना किसकी थी? तो सिंहानुक की थी, नरोत्तम सिंहानुक की थी ये। अगला क्वेश्चन है इंडो चाइना को किस देश ने अपने उपनिवेश के रूप में विकसित किया? इंडो चाइना के रूप में ये उपनिवेश आकर फ्रांसीसी कब्जा किया था, ठीक है। अमेरिका ने कंबोडिया क्षेत्र के रबड़ के बागान पर किस रसायन का छिड़काव किया? तो जहरीला रसायन का छिड़काव किया था। अगला क्वेश्चन है उत्तरी वियतनाम किस नदी के किनारे है? तो उत्तरी वियतनाम हनोई नदी के किनारे आएगा। चालीस नंबर क्वेश्चन है नरोत्तम सिंहानुक कहाँ के शासक थे? नरोत्तम सिंहानुक कहाँ के शासक थे? तो नरोत्तम सिंहानुक कंबोडिया के शासक थे।
कंबोडिया गृह युद्ध कब समाप्त हुआ? तो यहाँ ऑप्शन हो जाएगा 1975। अब एक चीज़ याद रखिएगा, कंबोडिया गृह युद्ध पूछे या फिर आपको वियतनाम का एकीकरण पूछे, दोनों में 1975 होगा। यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है हिंद चीन क्षेत्र में अंतिम युद्ध समाप्ति के समय अमेरिका, यहाँ पे होगा अमेरिका के राष्ट्रपति कौन बने? ठीक है, कौन बने थे? तो निक्सन बने थे, ये टिक अपना मार लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है वियतनाम का एकीकरण का पूर्ण यानी कि पूर्ण ये कब हुआ है? तो ये गलत ऑप्शन दिया गया है, 1975 आपका आंसर होगा। ठीक है, ये गलत है, मिला जुला के चारों गलत है, आप 1975 लिख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन हमारा है अमेरिका ने शांति को खतरा नाम से स्वदेश पत्र कब जारी किया था? इस क्वेश्चन को गौर से देखें, ये अमेरिका शांति को ये खतरा इसलिए बनाया था, उस समय दोषी करार दिया था हो ची मिन्ह को कि दक्षिणी वियतनाम में जितने भी क्रांतिकारी दल उत्पन्न हो रहे हैं उसका वजह हो ची मिन्ह है। तो ये हो जाएगा आपका 1961 में ये अमेरिका क्या बोला था, शांति को खतरा नाम से स्वदेश पत्र दिया था। अगला क्वेश्चन है न्यो दिन दियम सेना के विद्रोहियों ने कब मौत के घाट उन्हें उतार दिया था? तो आप याद रखिए उन्नीस में ये बाओदाई के बाद से फ्रांस का सम्राट बने थे न्यो दिन दियम, ठीक है, लेकिन इनको मृत्यु के घाट उन्नीस में मतलब इनको मार दिया गया था। लेकिन कुछ लोगों का कहना है अमेरिका ही इनको शासन पर बैठा है और वही इनको मरवा दिया। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है, किस प्रसिद्ध दार्शनिक ने एक अदालत लगाकर अमेरिका को वियतनाम युद्ध के लिए दोषी करार दिया? तो यहाँ हो जाएगा रसेल। ये हो ची मिन्ह नहीं होंगे, यहाँ पे नरोत्तम सिंह और रूसो नहीं होंगे, यहाँ पे हो जाएगा आपका रसेल। तो उम्मीद करते हैं कि आपको ये समझ में आया होगा।